नमस्कार दोस्तों। दोस्तों हम अपने YouTube channel के लिए playlist कैसे बनाएं। हाँ दोस्तों, बड़े बड़े यूट्यूबर जो हैं अपने चैनल पे playlist बनाते भी हैं और दोस्तों उनको फ़ायदा भी होता है। playlist बनाने से चैनल पे व्यू बढ़ते हैं, आपकी वीडियो पे ज़्यादा व्यू आएंगे, आपका चैनल ग्रो करेगा। तो दोस्तों फिर हमारे दिमाग में सवाल आता है कि हम playlist कैसे बनाएँ। तो दोस्तों playlist बनाने के लिए हमें अपने YouTube channel पे ही जाना पड़ेगा, जहां पर ही हम अपनी playlist बना सकते हैं। हम playlist क्यों बनाएं? दोस्तों बड़े बड़े यूट्यूबर होते हैं, उनके बहुत सारे सब्सक्राइबर होते हैं। जब वो वीडियो अपलोड करते हैं तो उनको व्यू ऑटोमेटिक आ जाते हैं। हम न्यू यूट्यूबर क्रिएटर होते हैं, हमें playlist बनाने की ज़रूरत होती है, जिससे हमें ये फ़ायदा होता है जब कोई व्यूअर या ऑडियंस अपने चैनल पर जाकर playlist पे ओपन करते हैं, एक ही कैटेगरी के सभी वीडियो जो है एक playlist में मिल जाते हैं, जिससे वो अपने इंटरेस्ट की वीडियो को वो आपकी playlist से देख सकता है। जैसे आपकी playlist बनी होगी तो आपका ऑडियंस जो है, आपका व्यूअर जो है, आपकी playlist को ओपन करके सभी वीडियो को देखेगा, जिससे आपके वीडियो पे व्यू आएंगे और आपका चैनल ग्रो करेगा। तो दोस्तों अब सवाल आता है कि playlist बनती कैसी है, कैसे हम playlist बनाएं। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ वीडियो में, मैं आज आपको बताऊंगा कि हम playlist कैसे बना सकते हैं। अगर दोस्तों अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन क्लिक करके ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाली वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज के वीडियो। दोस्तों उसके लिए मैं आपको मेरे मोबाइल स्क्रीन पे ले चलता हूँ। उसके लिए हमें गूगल क्रोम को ओपन करना पड़ेगा। जब आप गूगल क्रोम ओपन करेंगे तो आपको आपके गूगल क्रोम के सर्च में लिखना होगा studio dot youtube dot com. दोस्तों आपने ध्यान से इसमें टाइप करना है, जो आपको गूगल क्रोम सजेस्ट करे उस पर आपने क्लिक नहीं करना है, आपने कंप्लीट लिखना है। दोस्तों आपने ध्यान से इसको देखना है, आप बिना स्किप किए मेरी वीडियो कंप्लीट देख लेते हैं। आप अपने चैनल पे playlist बना सकेंगे, जिससे आपके चैनल पे भी व्यू आएंगे और आपका चैनल भी ग्रो करेगा। दोस्तों आप studio dot youtube dot com लिखने के बाद सर्च पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपका चैनल ओपन हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपने गूगल क्रोम को डेस्कटॉप साइट पर ओपन करना है। उसके लिए आपने राइट साइड में थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे दे, आप देखेंगे डेस्कटॉप साइट, उसके सामने जो चेक बना है, टिक बना है, उस पर क्लिक करना है। मैंने पहले से ही डेस्कटॉप साइट पे टिक कर रखा है तो मेरा जो गूगल क्रोम है डेस्कटॉप साइट में ही ओपन है, तो आपने उस पर क्लिक करके डेस्कटॉप साइट पे ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे कि आपके राइट साइड में आपके चैनल का आइकन आपको नज़र आ रहा है। आपने जो भी आइकन लगा रखा है, आपने अपनी प्रोफाइल फ़ोटो लगा रखी है या आपने जो भी आइकन या आपने अपना लोगो लगा रखा है तो आपको राइट साइड टॉप में नज़र आएगा। उसके साथ ही बना है दोस्तों क्रिएट, आप इस उस पर क्रिएट पे क्लिक करोगे तो दोस्तों यहीं से आप वीडियो पर अपलोड कर सकते हो, लाइव जा सकते हो, क्रिएट पोस्ट कर सकते हो। उसके नीचे लिखा है दोस्तों न्यू playlist. जब आप न्यू playlist पे ओपन करेंगे तो आपके सामने आ जाएगा ए टाइटल। तो आप अपने जिस टॉपिक पे आप वीडियो बना रहे हैं उसके मुताबिक आप अपनी playlist का नाम सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं YouTube टिप्स पे बना रहा हूँ तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ YouTube टिप्स। जो भी आपने नाम लिखना है, आप नाम लिखने के बाद आप नीचे उस पर डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं कि आपके इसमें आपके जो YouTube लिस्ट है उसमें आप किस तरह की वीडियो डाल रहे हैं। उसके बाद दोस्तों नीचे है पब्लिक, आपने उसको पब्लिक रखना है। अगर आपने प्राइवेट कर दिया या अनलिस्टेड कर दिया तो आपकी जो लिस्ट है आप आपके व्यूअर तक, आपके ऑडियंस तक नहीं पहुंच जाएगी और आप जो जो आपने वीडियोस में डाल रखी हैं वो आपके व्यूअर तक आप नहीं पहुंचेगी। उसके बाद दोस्तों आपने करना है नीचे क्रिएट। जब आप क्रिएट पर क्लिक करेंगे playlist क्रिएट हो जाएगी। आपने जो playlist बनाई उसको देखने के लिए आपने लेफ्ट साइड में जो वीडियो का आइकन बना डैशबोर्ड के नीचे उस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने सभी आपकी वीडियो जो आपने डाउनलोड कर रखी है वो आपके सामने नज़र आएगी। उसके बाद आपने ऊपर देखना है, ऊपर बना होगा playlist. जैसे आप playlist पे क्लिक करेंगे तो आपने जो अभी अभी नई क्रिएट playlist की है, जहाँ आपने पहली playlist क्रिएट की है, वो आपके सामने नज़र आ जाएगी। तो दोस्तों आपकी playlist बन चुकी है। दोस्तों studio dot YouTube dot com में आप playlist बना सकते हैं। जब आप इसके बाद जब दोस्तों आप YouTube में जाकर मैं आपको दिखाता हूँ, YouTube ओपन करने के बाद आपने वीडियो अपलोड जैसे करते हैं उस पर क्लिक करना है। वीडियो क्लिक करने के बाद आपके सामने सभी वीडियो आ जाएगी। मैं जल्दी जल्दी आपके लिए वीडियो सिलेक्ट करके आपको playlist में कैसे ऐड करते हैं वो आपको बताता हूँ। जैसे आप वीडियो सिलेक्ट कर लेते हैं उसके बाद दोस्तों आप नीचे देखेंगे आपके लिए आएगा एड टू playlist. जब आप एड टू playlist पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो जो आपने playlist बना रखी है आपके सामने सभी playlist आपको नज़र आएगी। जो आपने अभी अभी playlist बनाई है उस पर आपने क्लिक करके उसको डन करना है। तो दोस्तों अब जो आप वीडियो अपलोड करोगे वो आपकी वीडियो जो है आपकी नई बनाई हुई playlist में जाएगी। इस तरह दोस्तों आप अपने YouTube channel के लिए playlist बना सकेंगे। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि दोस्तों आपकी सब्सक्राइब और लाइक करने से मुझे मोटिवेशन मिलता है। मैं आपके लिए इस तरह की वीडियो लाता रहता हूँ। तो दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो में नई टॉपिक के साथ। जब तक जय हिंद।